हाँ दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel English Babu पर। और आज मैं फिर हाजिर हूँ आपके साथ एक न्यूज़ आर्टिकल लेके, जिसे मैं करने वाला हूँ हिंदी में ट्रांसलेट। और दोस्तों, आज के इस आर्टिकल में आपको कई सारे नए English के वर्ड मीनिंग सीखने को मिलेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इसकी हेडलाइन देख लेते हैं। Country can't develop without focus on research, Jaishankar. क्या मतलब हुआ इसका? डेवलप का मतलब होता है विकास करना और फोकस का मतलब मतलब होता है किसी चीज़ पर केंद्र करना, किसी चीज़ पर ध्यान देना, और रिसर्च का मतलब होता है अनुसंधान। तो क्या मतलब हुआ इस लाइन का? कंट्री कांट डेवलप मतलब कि देश विकास नहीं कर सकता विदाउट फोकस ऑन रिसर्च, अनुसंधान पर आ, फोकस किए बिना, या कह सकते हैं अनुसंधान पर ध्यान दिए बिना देश तरक्की नहीं कर सकता, या कह सकते हैं देश विकास नहीं कर सकता, जयशंकर ने कहा। तो दोस्तों ये इसकी हेडलाइन थी। अब मैं इस आर्टिकल को पढ़ना शुरू करता हूँ। आपसे रिक्वेस्ट है आप इसे बिल्कुल ध्यान से सुनें ताकि आप इसे बिल्कुल अच्छे से समझ सकें। Union External Affairs Minister S Jaishankar on Monday said that a country cannot become developed without focusing on research and uh, development and a national research foundation would be established in the country soon. क्या मतलब हुआ? Union External Affairs Ministers S Jaishankar मतलब कि केंद्रीय विदेश मंत्री एस जयशंकर हैं, ऑन मंडे सोमवार को सैड उन्होंने कहा दैट की a country can not become developed. Developed एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब है विकसित। तो क्या मतलब हुआ? A country can not become developed, को देश विकसित नहीं बन सकता विदाउट फोकसिंग, बिना ध्यान दिया, कह सकते हैं बिना ध्यान केंद्रित किए ऑन रिसर्च अनुसंधान पर, एंड डेवलपमेंट और विकास पर, research and development, and a national research foundation. National research foundation का मतलब हुआ राष्ट्रीय अनुसंधान फाउंडेशन वुड बी स्टैब्लिश्ड, उसे स्थापित किया जाएगा इन the country देश में, सून जल्दी ही। He was interacting, interact का मतलब होता है बातचीत करना। He was interacting, वो बातचीत कर रहे थे with the students of N T N I T Delhi, N I T Delhi के विद्यार्थियों से बातचीत कर रहे थे। As part of the BJP outreach to mark nine years of the national Narendra Modi government. और वो इस चीज़ का हिस्सा था as part of the BJP, BJP का जो आउटरीच है, आउटरीच का मतलब था पहुंचने का, टू मार्क मतलब कि चिन्हित करने का, नाइन ईयर्स नौ साल ऑफ the किसके, नरेंद्र मोदी गवर्नमेंट, नरेंद्र मोदी सरकार के। आगे देखिए, The country is moving in a direction, the country is moving in a direction where there will be much more government, private and university support on research and development, he said. क्या मतलब हुआ? The country is moving, country जो है, देश जो है आगे बढ़ रहा है, इन ए डायरेक्शन, उस दिशा में जहाँ there will be much more government, जहाँ पर अधिक जो है सरकारी, प्राइवेट और यूनिवर्सिटी सपोर्ट होगा, सपोर्ट होगा, पर मतलब प्रोत्साहन होगा on research, on research and development, मतलब कि अनुसंधान और विकास पर, विकास पर, ही सैड, उन्होंने कहा। आगे देखिए, Jaishankar also advise the students, Jaishankar ने विद्यार्थियों को सलाह भी दी टू अंडरस्टैंड, समझने की, लोकल एंड ग्लोबल डेवलपमेंट्स, मतलब कि स्थानीय और वैश्विक डेवलपमेंट्स को, विकास को। Globalization has broken down the boundaries, जो ग्लोबलाइजेशन है मतलब वैश्वीकरण जो है उसने क्या है, उसने has been has broken down the boundaries, उसने बाउंड्रीज को मतलब कि सरहदों को तोड़ दिया है, बिटवीन इनसाइड, अंदर, एंड आउटसाइड और बाहर। एंड you should understand, और आपको समझना चाहिए what is happening around you, कि आपके आसपास क्या हो रहा है। He said, उन्होंने कहा, साइटिंग, उदाहरण देते हुए, the impacts of the Covid pandemic, मतलब कि इम्पैक्ट, प्रभाव को किस चीज़ का, कोविड पेंडेमिक का, एंड यूक्रेन वॉर, और यूक्रेन युद्ध का, ऑन द प्राइसेस, प्राइसेस पर मतलब कि मूल्यों पर, और पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स, पेट्रोलियम उत्पादों पर, एंड फूड ग्रेन्स, और फूड ग्रेन्स पर मतलब कि अनाजों पर। One of the research scholars, और जो एक रिसर्च स्कॉलर्स थे, आस्क्ड, उन्होंने पूछा, द फॉरेन मिनिस्टर, विदेश मंत्री से पूछा, दैट की India stands fifth in the geopolitical status, जो भारत है वो जियो पॉलिटिकल में उसका पांचवा स्थान है, why is the passport ranked eighty second, लेकिन जो पासपोर्ट है उसकी रैंक बयासी क्यों है। टू दिस, इस पर जयशंकर सेड, जयशंकर ने कहा, passport ranking does not depend only on the size of the, तो उन्होंने क्या किया, जो पासपोर्ट की जो रैंकिंग है उस चीज़ पर निर्भर नहीं करती, on the size of the economy, वो इकोनॉमी के साइज पर निर्भर नहीं करती। देयर आर सेवरल रीजंस, और और भी अधिक कारण होते हैं बिहाइंड इट, इसके पीछे, इंक्लूडिंग मिलाकर the number of people, the number of people लोगों की संख्या, कमिंग टू द कंट्री जो देश को आ रहे हैं, लीगल और इलीगल, मतलब कि लीगल और इलीगल, कानूनी और गैर कानूनी travel, and the demand for visas और वीज़ा की डिमांड। साइटिंग मतलब कि उदाहरण देते हुए, Modi's recent visit to the US, Modi का जो हाल ही का जो विजिट था, दौरा था यूएस को, जयशंकर सैड, जयशंकर ने कहा, he has a different image, उनकी एक अलग छवि है, स्पेशली विशेषकर इन द डेमोक्रेटिक वर्ल्ड, लोकतांत्रिक दुनिया संसार में, दुनिया में एज ए सीनियर एक्सपीरियंस मतलब एक अनुभवी के तौर पर एंड क्रेडिबल लीडर और विश्वसनीय नेता। The ideas and the decision और जो आइडिया जो है, विचार और जो डिसीजन निर्णय हैं ऑफ मोदी मोदी के हैव एन इम्पैक्ट उनका प्रभाव है। ही हेडेड एडेड उन्होंने जोड़ा। आगे देखिए, इन his foreign visit अपनी विदेश यात्राओं में मोदी रिप्रेजेंट मोदी जो है प्रतिनिधित्व करते हैं द स्ट्रेंथ ताकत का एंड टैलेंट और टैलेंट का, प्रतिभा का ऑफ 149 करोड़ इंडियंस एक सौ उनचास करोड़ भारतीयों का। The world is now looking towards India अब जो है देश, दुनिया जो है वो भारत को देख रही है is now looking towards India Bharat की ओर देख रही है एंड इट्स यूथ और इसके युवाओं को। जयशंकर सैड जयशंकर ने कहा। आगे देखिए, Talking to reports talking to reporters reporter से बात करते हुए ऑन द साइडलाइंस इस मौके पर ऑफ द कैंपेन के मतलब इस अभियान के मौके पर जयशंकर सैड जयशंकर ने कहा the government would raise the issue जो गवर्नमेंट है वो इस मुद्दे को उठाएगी ऑफ प्रो खालिस्तान पोस्टर मतलब खालिस्तान समर्थकों के पोस्टर्स का that were part of a rally जो कि एक रैली का हिस्सा थे हेल्ड जो कि आयोजित की गई रिसेंटली हाल ही में इन कनाडा कनाडा में। We have requested our partner countries हमने अपने जो पार्टनर देश हैं उनसे अनुरोध किया है like Canada US UK and Australia where sometimes जहाँ कई बार खालिस्तानी एक्टिविटीज़ गतिविधियाँ हैपन होती हैं। Not to give space to the Khalistanis मतलब खालिस्तानियों को स्पेस जगह ना दें बिकॉज क्योंकि देयर खाली रेडिकल एक्सट्रीमिस्ट थिंकिंग जो उनकी रेडिकल कट्टरवादी एक्सट्रीमिस्ट अतिवादी सोच है इज़ नाइदर गुड वो ना अच्छी है फॉर अस हमारे लिए नॉर देम उनके लिए नॉर आवर रिलेशंस ना हमारे संबंधों के लिए। द मिनिस्टर सेड मिनिस्टर ने कहा। आगे देखिए, After discussions with the NIT students मतलब एनआईटी स्टूडेंट्स के साथ बातचीत के बाद, इस चर्चा के बाद, he went to National Institute of Homeopathy वो नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ होम्योपैथी में गए। Jaishankar also met the family members of late Tikalal Taplu और जो जयशंकर थे वो फैमिली मेंबर से ही मिले, परिवार के सदस्यों से ऑफ किसके, स्वर्गीय टीकालाल टपलू के, हु वॉज मार्टर्ड जो शहीद हो गए इन कश्मीर कश्मीर में, एट देयर रोहिणी रेजिडेंस उनके रोहिणी रेजिडेंस पर, आवास पर। तो दोस्तों ये एक छोटा सा न्यूज़ आर्टिकल था और मैंने कोशिश की है आपको यहाँ पर हर वर्ड की मीनिंग समझाने की। यदि आपको प्रयास अच्छा लगा हो तो आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर भी करें और बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिलती रहें। सुनने के लिए thank you so much, have a nice day and bye.